अभी हम करने वाले हैं format of a legal notice. तो उससे पहले हमें दो चीज़ें पता होनी चाहिए कि नोटिस advocate भेजता है प्लेंटिफ और डिफेंडेंट की तरफ। सपोज करो प्लेंटिफ जो केस कर रहा है उसके, उसके बिहाफ पे भी lawyer भेजेगा, और जो जिसको पे भेजा गया है जो डिफेंडेंट है वो भी अगर रिप्लाई देना चाहता तो वो भी नोटिस के थ्रू रिप्लाई देगा, उसको कहते हैं रिप्लाइंग थ्रू नोटिस, ठीक है। उसको सिंपल टर्म्स में यही बोलते हैं। अब इसका फॉर्मेट क्या होता है लिखने का वो हम दें, और एक बार याद रखना ये दो एडवोकेट्स के बीच में होता है, एक प्लेंटिफ का advocate और एक डिफेंडेंट का advocate, ये होता है। तो let's get started to the format.
Reply का नोटिस का फॉर्मेट है, बाकी नोटिस जो होते हैं नॉर्मल उन्हीं की तरह होता है ये, पर इसको समझने से पहले एक छोटा सा सिंपल ये समझ लेते हैं ताकि पहले एड, जो advocate सेंड कर रहा है प्लेंटिफ की तरफ से उसका नाम आएगा, फिर टू किसको भेज रहा है उसका नाम, रिसीवर्स, सब्जेक्ट, रिस्पेक्टेड सर, या जो आप लिखना चाहते हो, फिर सब्जेक्ट जो आपका कहानी है, जो भी आपका फैक्ट्स है, आप जो उसमें डालना चाहते हो एलिगेशन या रिप्लाई करने के लिए डिफेंडेंट जो कहना चाहता है वो, उसके बाद your sincere advocate, your sincere की जगह आप कुछ भी लिख सकते हो, ये बेसिक मैंने लिख दिया है। तो यहाँ पे आ जाते हैं हम डायरेक्ट। सबसे पहले हमारा क्या था, सेंडर्स advocate एड्रेस। तो यहाँ पे जो advocate है, नेम ऑफ एन advocate, उसके बारे में वो कहाँ पे बैठता है, उसका ऑफिस ये यहाँ तक आ गया सेंडर्स एड्रेस, ये देखो सेंडर एड्रेस। उसके बाद आता है टू, जैसे कि हमारे यहाँ पे था टू। फिर आता है रिसीवर advocate एड्रेस, तो रिसीवर advocate एड्रेस यहाँ पे आ गया। टू श्री advocate का नाम, कहाँ पे प्रैक्टिस करता है, वो जगह कहाँ पे है, ठीक। उसके बाद हमारा क्या था, सब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट, ठीक है, ये सब्जेक्ट है। अगला आता है dear सर, रिस्पेक्टेड सर, जो भी है, या डियर कलीग, क्योंकि advocate ही advocate को लिख रहा है तो आप वो भी लिख सकते हो, रिस्पेक्टेड सर मैंने लिखा है तो आप रिस्पेक्टेड सर लिख सकते हो, कोई भी सैल्यूटेशन डाल सकते हो। नेक्स्ट आता है your legal notice, कि आपका legal notice मिला क्योंकि ये रिप्लाई का है, तो आप यहाँ पे क्या लिखो, आपका नोटिस मिला। उसके बाद आपने अपने फैक्ट्स लिख दो कि उसमें क्या क्या लिखा गया है, ये जैसे कि पॉइंट ए बी सी में लिखा गया, आप जो उसमें लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो ये हमारा रिस्पेक्टेड सर के बाद क्या आ गया था, मतलब ये जो भी आपका केस है ना, मतलब मैटर है जिससे रिलेटेड, जो सब्जेक्ट मैंने गलत लिख दिया, मैटर जो रिलेटेड है वो आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है। मतलब वही जो सब्जेक्ट से रिलेटेड है, किस कहानी है, पूरा अपना लिखोगे, पूरा मतलब डिटेल में दे दोगे, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका your sincere, तो हमने जैसे यहाँ तक लिख लिया। उसके बाद यहाँ पे ये छोटा सा अगर कुछ डालना चाहते हो आप, मेरिट्स क्या क्या है कि आप भी अपने उनको कुछ बताना चाहते हो कि हम भी आप पे ये कर देंगे, वो सब लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आपका your sincere subject लिखने के बाद your sincere, your sincere या योर कलीग जो भी है, advocate का नाम, यहाँ पे advocate का नाम और सिग्नेचर। और ये तीन कॉपीज होती हैं, एक डिफेंडेंट के पास जाती हैं, प्लेंटिफ पे होती है, और साथ ही साथ ही साथ एक कोर्ट में दी जाती है। तो बस इतना छोटा सा था सिंपल बताने के लिए कि एक लीगल फॉर्मेट, legal notice का फॉर्मेट क्या होता है। और आप नोटिस रिप्लाई का भी यही होता है, और जब नोटिस स्टार्टिंग में भेज रहे हो तब भी यही होता है, रिप्लाई जब जवाब देते हैं। तो बस इतना उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा, लाइक कर देना। JAI HIND, JAI BHARAT.